नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आज इस नए वीडियो में दोस्तों मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे। और यहां पे दोस्तों आप सभी के लिए एक गुड न्यूज़ निकल के आ रही है। यहां पे बम्पर भर्ती का नोटिफिकेशन रेलवे की तरफ से जारी कर दिया गया। जी हां, बात करें पद की तो एएलपी यानी कि दोस्तों असिस्टेंट लोको पायलट की भर्ती का जो नोटिफिकेशन लगभग साढ़े पाँच हज़ार पदों के लिए वो जारी कर दिया गया है। तो मैं आज आपको डिटेल से बताने वाला हूँ क्या योग्यता चाहिए, टोटल कितनी पोस्ट है, फॉर्म कब तक भर सकते हैं, एज क्या होने वाली है, लास्ट डेट ऑनलाइन फॉर्म भरने की क्या है, ए टू जेड सारी जानकारी दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। ऑल इंडिया इस पर कोई भी अप्लाई कर सकता है। तो चलिए फिर चलता हूं इसकी नोटिफिकेशन की तरह और आपको दिखाता हूं क्या यहाँ पे अपडेट रेलवे की तरफ से वो निकल के आ रही है। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जैसा कि आप देख पा रहे हैं government of India ministry of railways recruitment boards, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं दोस्तों एएलपी की जो भर्ती का नोटिफिकेशन है वो जारी किया गया है। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोगों की गुड न्यूज़ है, रेलवे की तरफ से लोको पायलट भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। यहाँ आज हम बात करने वाले हैं टोटल कितने आपके पद हैं, क्या योग्यता लगने वाली है, फॉर्म ऑनलाइन आपको कैसे करना है, कब से शुरू होंगे, डिटेल में बात करेंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सेंट्रलाइज एम्प्लॉयमेंट नोटिस, ठीक है, यहाँ पे एक दो हज़ार चौबीस recruitment of assistant loco pilot ALP के दोस्तों भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। देखिए application are invited from the eligible candidate for the post of assistant loco pilot given in the table below. The last date for submission application उन्नीस दो दो हज़ार चौबीस, यानी कि लास्ट डेट जो ऑनलाइन फॉर्म भरने की है वो है उन्नीस फरवरी 2024। क्लियर हो गया। उसके बाद आप यहाँ पे देख पा रहे हैं application complete in all respected must be submitted online only, for detail please refer to, यहाँ पे देखिए एडवर्टीजमेंट नंबर देखने को मिल जाएगा, official website RRB listed at para nine below. तो यहाँ पे उन्होंने बताया कि आप इसकी वेबसाइट पे या आप जो आपका नीचे मेंशन है उस पर आप देख सकते हो। फॉर्म जो है यहाँ पे आप देख पा रहे हो ओपनिंग डेट 20 जनवरी 2024 से फॉर्म आपके शुरू हो जाएंगे। लास्ट डेट जो है वो है 19 फरवरी 2024 फॉर्म भरने की। क्लियर हो गया। अब यहाँ पे देखिए बात करेंगे पोस्ट का, जैसे आप वैकेंसी डिटेल में देख पा रहे होंगे असिस्टेंट लोको पायलट लेवल यहाँ पे दो देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए पे स्केल देखने को मिल जाएगा, ठीक है, मेडिकल स्टैंडर्ड ए वन, एज आपकी 18 से 30 साल के बीच में होनी चाहिए। पाँच हज़ार छः सौ छियानवे पदों के लिए दोस्तों आपकी बम्पर भर्ती होने वाली है। एज की अगर दोस्तों हम यहाँ पे बात करें, देख पा रहे एज आपका एक सात दो हज़ार चौबीस से कैलकुलेट किया जाएगा। क्लियर है। फिर यहाँ पे आप देख पा रहे हैं नीचे की तरफ क्या चीज़ें यहाँ पे मेंशन है, यहाँ पे हम बात करेंगे तो यहाँ पे देखिए फिजिकल आपका इसमें फिट होना चाहिए। यहाँ पे देखिए विदाउट जो है फोगिंग टेस्ट, यानी कि दोस्तों यहाँ पे आपका आई चेक होता है, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ विदाउट ग्लासेस, क्योंकि आपको ट्रेन जो है वो आपको चलानी पड़ती है, यानी कि इंजन जो होता है उसको आपको ड्राइव करना पड़ता है, तो आपकी जो आंख की रोशनी है वो एकदम नॉर्मल होनी चाहिए, ठीक है। कलर पहचान की जो क्षमता है वो आपके पास होनी चाहिए, क्योंकि कभी ग्रीन रेड जलेगा, कभी आपका येलो जलेगा, तो आपको देखने की जो क्षमता है वो आपकी सही होनी चाहिए। फिर देखिए नीचे की तरफ बात करेंगे हम, यहाँ पे आप देख पा रहे दोस्तों इसेंशियल qualification के बारे में। यहाँ पे आपको देखिए सीधा मेंशन किया कि मैट्रिकुलेशन यानी कि 10वीं पास क्लियर हो गया। उसके अलावा देखिए ऑब्लिक में दिया हुआ है S S S S C L plus plus I T I, यानी कि 10वीं प्लस I T I आपके पास दोस्तों होना चाहिए। और कौन कौन से ट्रेड के लिए दोस्तों यहाँ पे I T I मान्य होगा, हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं। I T I चाहे आपका एन सी वी टी से हो चाहे एस सी वी टी से हो, दोनों यहाँ पे मान्य हो जाएंगे। अब देखिए ट्रेड कौन कौन सी मान्य है, तो आपका फिटर हो गया, इलेक्ट्रीशियन हो गया, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक हो गया, और यहाँ पे देखिए मेंटेनेंस मिल राइट हो गया, मैकेनिक हो गया, मैकेनिक रेडियो हो गया, टीवी हो गया, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक हो गया, मैकेनिक मोटर व्हीकल हो गया, वायरमैन हो गया, ट्रैक्टर मैकेनिक हो गया, ठीक है, एयर में आपका ये मेचर हो गया हो गया। उसके देखिए मैकेनिक डीजल हो गया, हीट इंजन हो गया, टर्नर हो गया, मैकेनिस्ट हो गया, रेफ्रिजरेशन हो गया, एयर कंडीशनर, ठीक है। और, और के अलावा नीचे भी यहाँ पे मेंशन किया गया है मैट्रिकुलेशन, अगर आपने हाई स्कूल कर रखा उसके अलावा प्लस यहाँ पे देखिए course completed act apprentice in the trade mention above, यानी कि 10वीं के बाद अगर आपने रेलवे से अप्रेंटिस किया है और आपके पास आईटीआई नहीं है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा देखिए यहाँ पे matriculation plus 3 year diploma, मतलब यहाँ पे पॉलिटेक्निक की बात हो रही है, मैकेनिक, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों अगर आपने इनमें से कुछ कर रखा तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, क्लियर हो गया। फिर देखिए degree in the engineering discipline as above will also accepted in diploma in engineering, clear है। तो यहाँ पे इंजीनियरिंग और आईटीआई वालों का ये चीज़ यहाँ पे मेंशन किया गया कि एक्सेप्ट होगा, क्लियर है। नीचे आप देख पा रहे reservation for S C S T O B C N C L E X service man, ठीक है। For detail please refer to, यहाँ पे उन्होंने बोला है कि आप इसके लिए दोस्तों आपका इसका जो फुल नोटिफिकेशन है वो देखें। तो जो इसका डिटेल नोटिफिकेशन फुल नोटिफिकेशन है दोस्तों वो 20 तारीख को जारी होगा। ये अभी आपका शॉर्ट नोटिफिकेशन है तो मैंने आपको दिखा दिया है। आप लोग अपने डॉक्यूमेंट वगैरह रेडी कर लीजिए। जैसे मान लीजिए आपके पास अभी आईटीआई आपने कंप्लीट किया तो ओरिजिनल सर्टिफिकेट नहीं है, वो निकलवा लीजिए, डिग्री ले आइए अपने जो भी स्कूल कॉलेज से जहाँ भी है आपका, तो आप लोग अपनी डॉक्यूमेंट जो भी है वो रेडी कर लीजिए, ठीक है। सेंट्रल वाला जाति बनवा लीजिए आप लोग, किसका, सेंट्रल वाला, जिसको जाति लगनी है। एक स्टेट की जाति होती है, एक सेंट्रल की जाति होती है। सेंट्रल की जाति फटाफट बनवा लें क्योंकि इसमें स्टेट की जाति मानी नहीं होगी, सेंट्रल के ही आपकी जाति लगने वाली है। तो I hope मैंने आपको बता दिया है, आपको सारे डॉक्यूमेंट रेडी कर लेना। 20 तारीख से फॉर्म शुरू हो रहे हैं, चाहे मेल हो और चाहे फीमेल हो, दोनों इस पर अप्लाई कर सकते हैं, ऑल इंडिया, क्लियर है। तो इस तरह से दोस्तों ये आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है। तो इसके लिए दोस्तों 20 तारीख से फॉर्म शुरू होगा, जैसे फुल नोटिफिकेशन जारी होगा हम अपने चैनल के माध्यम से आपको फुल नोटिफिकेशन और प्लस इसका जो ऑनलाइन फॉर्म है वो आपको कैसे भरना है वो हम आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा बताएंगे, ताकि किसी भी प्रकार की आपसे कोई गलती दोस्तों ना हो। तो I hope आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा दोस्तों। फिर भी आपकी दोस्तों कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है, कुछ आप जानना चाह रहे हैं तो आप मुझसे कमेंट करके दोस्तों पूछ सकते हैं। अगर आप मुझसे डायरेक्टली बातचीत करना चाह रहे हैं तो जो आपका इंस्टाग्राम का लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप उसको ज्वाइन करके मुझसे डायरेक्टली भी दोस्तों बातचीत कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी और इसी तरह के नए वीडियो पे। वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को जरूर प्रेस कर लें, ताकि जो भी अदर गवर्नमेंट की तरफ से भर्ती जारी हो, नोटिफिकेशन जारी हो, रिजल्ट जारी हो, एडमिट कार्ड जारी हो, आपको उसका नोटिफिकेशन दोस्तों स्वतः मिलते रहे, आप मिस ना करें। अब इस वीडियो को दोस्तों समाप्त करेंगे। जय हिंद, जय भारत।